यदि आप भूतपूर सैनिक एक सर्विसमेन है तो आपका स्वागत है हमारी यूटूब चैनल पे इस वीडियो में फ्रेंड्स आपको ओर ओपी टू से रिलेटेड काफी इंपोर्टन जानकारी देने वाला हूँ लेकिन उससे पहले यदि आप इस चैनल पे नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए वीडियो को लाइक करिए साथ ही साथ बिल का आइकन को दबा दीजे फ्रेंड्स साथ ही में friends आपको वीडियो के description में WhatsApp group का link मिल जाएगा उसे जाके आप join कर लिजे उससे फायदा ये होगा कि आपको job की notification तुरंद मिलेगी तो आईए देखते हैं क्या है news friends अभी हम लोग आ चुके हैं official website PCDA के official website पे आ चुके हैं यानि principal controller of defense account परियाग राच के official website पे आ चुके हैं और यहाँ पर जो है OROP2 के उपर बहुत है important यहाँ पर notice निकल करके आई है जिसके बारे में बहुत सारे लोगों ने भी यहाँ पर बताया है major general सद्बीर सिंग हो या एक serviceman welfare हो society हो उसके द्वारा भी यहाँ पर काफी जादा news निकल करके आ रही है OROP2 के उपर तो इसके बारे में full detail में बताऊंगा क्योंकि हमारे जितने भी एक serviceman है काफी लंबे समय से जो है one rank one pension two के revision का इंतजार कर रहे थे उनका revision का इंतजार करते करते लगभग लगभग जो है एक मार्च से ले करके अब दूसरा मार्च यहाँ पर आने वाला है इतना लंबा समय बीच चुका है लेकिन OROP2 का अभी तक कोई पता नहीं चल पाया है तो उसी पर यहाँ पर एक important news निकल करके आई है latest update निकल करके आई है कि जो one rank one pension का जो पैसा है हमें जो है केंदर सरकार कब तक देगी तो आपको बता दू friends कि सरकार ने जो है लगभग लगभग जो है 9 महिने का extra time मांग लिया है सरकार ने 3-3 महिने करके extra time मांगती गई सरकार सुप्रीम कोट से और इस परकार जो है last date जो इसका बचा हुआ है वो 15 दिसंबर 2022 बचा हुआ 15 दिसंबर 2022 से पहले पहले केंदर सरकार को किसी भी हालत में one rank one pension का पैसा जो है हमारे जितने भी एक सर्विसमेन जो 2019 से जो है इसका इंतजार कर रहे थे कि one rank one pension का पैसा हमें जल्द से जल्द मिले उसकी जो है update पूरी होने वाली है लगभग लगभग एक मेहना ही बचा है केंदर सरकार के पास अब समय और वो इस समय के अंदर ही 2.57 fitment factor के हिसाब से जितना भी पैसा बन रहा है उसको किसी भी हालत में सरकार को जो है हमारे एक सर्विसमेन के खातों में डालना होगा यदि सरकार 15 दिसंबर से पहले या 15 दिसंबर तक जो हमारा payment अगर release नहीं करती है तो इसके बाद court of contempt लग जाएगा और सरकार की बहुत ही बड़ी फजियत हो जाएगी और किसी भी हालत में सरकार को फिर पैसा देना ही होगा एक हपतों के अंदर अंदर तो फिलाल फ्रेंड्स वीडियो में इतना ही था यदि कोई और information निकल करके आती है one rank one pension से related तो सबसे पहले आपको हमारे इस channel पे मिल जाएगी फ्रेंड्स वीडियो देखने के लिए धन्यवाद फ्रेंड्स